हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Diet & Fitness में। मैं हूं आपकी होस्ट डाइटिशियन आकांक्षा और आज के video में मैं आपको बताने वाली हूं कि overeating को कम करने के लिए कौन सा आहार लेना चाहिए। तो शुरू करेंगे आज का हमारा video. Video शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ याद दिला दूं कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हो और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले हम देखेंगे Fiber. जिन जिन लोगों को ये overeating की समस्या हो रही है उन्हें अपने आहार में Fiber की मात्रा बढ़ानी है, क्योंकि Fiber युक्त पदार्थ जब भी आप खाते हो तो वो कैलोरीज में कम होते हैं और पोषण से भरपूर होते हैं। जैसे कि अलग-अलग प्रकार की सब्जी है या फिर अलग-अलग प्रकार के फल यानी कि फ्रूट्स है। तो ऐसी चीज़ें जब भी आप लेते हो तो ये कैलोरीज में कम होती है, पोषण से भरपूर होती है। और जब भी आप Fiber युक्त पदार्थ खाते हो तो आपको ये पेट को भरे हुआ जो एहसास होता है यानी कि लंबे समय तक भरा रखता है आपके पेट को। और फिर जब भी एक बार आप कुछ ऐसी चीज़ खा लेते हो तो बहुत लंबे समय तक आपको फिर भूख नहीं लगेगी या फिर कुछ भी और खाने की इच्छा नहीं होगी। ख़ासतौर पे जंक फूड जो होता है या फिर तला हुआ जो होता है, ऐसी चीज़ें खाने की जो इच्छा होती है उसे कम करने के लिए ये बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो इसीलिए आहार में अलग-अलग प्रकार के फल है, सब्जी है और चिया सीड्स या फिर सब्जा सीड्स जो होते हैं, ऐसे पदार्थों का आपको समावेश करना है। इससे भी बहुत अच्छी मात्रा में सॉल्यूबल Fiber मिलता है शरीर को। तो फलों में भी आप अलग-अलग प्रकार के फल ले सकते हो। जब भी भूख लगती है तो कुछ तला हुआ खाने से अच्छा है आप अगर फल खाते हो तो बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स भी मिलते हैं शरीर को। और जो Fiber होता है उसमें, उसके कारण आपको लंबे समय तक भूख नहीं लगेगी। चिया सीड्स का जो है, चिया सीड्स या फिर सब्जा सीड्स जो होते हैं वो भी बहुत अच्छे होते हैं। यहाँ पे आपका रोज़ का जो पानी की बोतल होती है उसके अंदर डाल के आप दिन भर वो पीते रह सकते हो। वज़न कम करने के लिए भी ये बहुत ज़्यादा मदद करता है। अब बात करेंगे Protein की। तो Protein भी हमारे सबके शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होता है। बहुत ही अच्छी मात्रा में ये पोषण देता है हमारी मसल्स के लिए, मसल्स की मजबूती के लिए और हमारी ऊर्जा के लिए भी ये बहुत ज़्यादा आवश्यक है। और Protein जब भी आप खाते हो तो वो भी आपके पेट को लंबे समय तक भरा रखेगा और फिर आपको बहुत ज़्यादा खाने की यानी कि overeating करने की इच्छा नहीं होगी। Protein जो है वो हमें एक सटाइटी यानी कि तृप्ति का एहसास जो होता है खाने के बाद वो बहुत ही अच्छी मात्रा में देता है। तो इसीलिए हर एक मील में यानी कि आपका सुबह का नाश्ता है या फिर दोपहर का खाना है, रात का खाना है, हर एक मील में आपको एक अच्छी मात्रा में Protein लेना है। बहुत सारे लोगों के साथ ये हो जाता है कि Protein का समावेश सही मात्रा में नहीं होता है उनके आहार में, तो पेट को भरा हुआ उन्हें एहसास नहीं होता है। तो थोड़ा सा कुछ खा लेते हैं या फिर उनका लंच हो जाता है या फिर कुछ भी खा लेते हैं और इमीडिएटली मतलब एक आध घंटे के बाद उन्हें ऐसा लगता है कि वापस कुछ ना कुछ खाना है, बहुत ज़्यादा भूख लग रही है, तो वो इसी के कारण होता है। क्योंकि क्या होता है, जो ग्रेलिन नाम का एक हार्मोन होता है हमारे शरीर के अंदर, तो ये हार्मोन जो है वो हमें भूख का एहसास दिलाता है और Protein जब भी आप अच्छी मात्रा में खाते हो तो इस हार्मोन का सिक्रीशन जो है वो सही मात्रा में होता है या फिर कम होता है, तो ये बार-बार जो भूख लगने की समस्या होती है वो उसके कारण नहीं होती। तो इसीलिए आपको आपके आहार में अच्छी मात्रा में दाल, अंडे, अंकुरित अनाज, सोया पदार्थ और दूध और दूध के पदार्थ है या फिर मछली है, चिकन है, ऐसे सारे Protein युक्त पदार्थ जो होते हैं उनका समावेश बहुत ही अच्छी मात्रा में करना है। नट्स यानी कि सूखा मेवा जो होता है वो भी Protein से भरपूर होता है। तो जब भी आप ये चालू कर दोगे कि overeating कम करनी है तो अच्छे से सब Fiber और Protein लेना चालू कर दोगे, फिर भी कभी-कभार ऐसे लगेगा कि भूख लग रही है खाने के बाद, तो ऐसा फिर भी अगर आपको लगता है तो ऐसे समय पे आप थोड़ा सा सूखा मेवा अपने साथ रख सकते हो और वो ले सकते हो, यानी कि बादाम है या फिर थोड़ा सा किशमिश है अगर मीठा खाने का मन करता है तो ऐसा अगर आप लेते हो तो वो अच्छी मात्रा में आपको पोषण देगा और फिर जब भी overeating यानी वो ज़्यादा खाने की इच्छा होती है उसे कम करेगा और ज़्यादा कैलोरीज भी नहीं होते हैं इसमें, तो ऐसे हेल्दी चीज़ों का सहारा आप ले सकते हो। अगली टिप आपकी ये है कि आपको आपकी पसंदीदा खाने को पूरी तरीके से बंद नहीं करना है। बहुत बार ये हो जाता है कि कुछ ना कुछ हम वेट लॉस का डाइट करते हैं, वज़न कम करने के लिए कुछ ना कुछ डाइट करते हैं, ऐसे समय पे फिर जो भी पसंदीदा चीज़ें होती है, मीठी चीज़ें होती है, ऐसी चीज़ें खाना हम पूरी तरीके से बंद कर देते हैं। तो ऐसा आपको नहीं करना है। वैसा करने से आपकी overeating यानी कि ज़्यादा खाने की इच्छा जो होती है वो और ज़्यादा बढ़ेगी। तो जब भी आपको ऐसा लगता है कि कुछ ना कुछ मीठा खाना है या फिर कुछ भी खाना है, तो ऐसे समय पे मीठा जो होता है यानी कि शक्कर युक्त जो बर्फ़ी है या फिर मिठाई होती है, ऐसे पदार्थों का सहारा आपको नहीं लेना है। ऐसे जगह पे आप एक आध डार्क चॉकलेट का टुकड़ा है वो ले सकते हो, ताकि पूरी तरीके से आपकी जो इच्छा है वो आपको मारनी भी नहीं है कि नहीं बिल्कुल भी नहीं खाना है, उससे वज़न बढ़ता है, कैलोरीज बढ़ते हैं, ऐसे नहीं करना है, लेकिन सही मात्रा में और सही ऑप्शंस का सहारा लेना है। ज़्यादा तौर पे क्या होता है, कुछ मीठी चीज़ें यानी कि मिठाई है या फिर मैदे के पदार्थ जो होते हैं, इन चीज़ों से कोई भी पोषण नहीं मिलता है हमारे शरीर को। जो भी प्रोसेस फूड्स होते हैं, प्रोसेस पदार्थ होते हैं, तो जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शरीर को पोषण देने की आपको कोशिश करनी है। अगली ज़रूरी बात यह है कि आपको धीरे-धीरे खाना है। जब भी आपको बहुत तेज़ भूख लगती है तो बहुत समय पे ये होता है कि हम बहुत तेज़ जल्दी-जल्दी वो खा लेते हैं जो भी सामने पड़ा है, तो उस चक्कर में ये overeating की जो प्रॉब्लम होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। जो भी चीज़ आप खाते हो वो आपको धीरे-धीरे खानी है, क्योंकि क्या होता है, बहुत तेज़ भूख हमें लगती है तो जब भी हम बहुत तेज़ यानी कि फास्ट खाते हैं तो दिमाग को सिग्नल जाने में समय लगता है कि अब मैंने खाने की प्रोसेस जो है वो चालू कर दी है। तो उसमें लगभग 15 से 20 मिनट जाते हैं और उस 15 से 20 मिनट में हमने बहुत सारा खा लिया होता है और फिर सडनली ऐसे लगता है कि अभी पेट भर गया है। तो जब भी आप धीरे-धीरे खाते हो तो क्या होता है, एक सही समय मिलता है उस चीज़ को अंदर जाके आपके दिमाग को सिग्नल पहुंचने में कि अभी मैंने खाना चालू कर दिया है और अभी मेरा पेट धीरे-धीरे भर रहा है। तो इसीलिए धीरे-धीरे अच्छे से चबा कर आपको कोई भी चीज़ खानी है ताकि ये overeating की प्रॉब्लम जो है वो कम हो जाएगी। और जब भी हम अच्छे से चबा के कोई भी खाते हैं तो पाचन के लिए भी वो सही होता है। तो इसीलिए अच्छे से टाइम लेके, समय लेके, चबा कर और धीरे से उस चीज़ का आपको आनंद लेना है। जो भी चीज़ हम खाते हैं, जो भी आहार हम खाते हैं, जब भी आप आनंद लेके वो चीज़ खाते हो तो वो अच्छे से हमारे शरीर को लगती है, क्योंकि वो अच्छे से उसका पाचन भी होता है शरीर में। अगली ज़रूरी टिप ये है कि आपको FAD Diet से दूर रहना है। तो FAD Diet मतलब क्या, कुछ तो एक क्रैश Diet जिससे आपको थोड़े समय के लिए आपका वज़न भी कम होता है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और overeating की समस्या भी कम होती है। लेकिन वो उस समय तक होगा, जब भी आप वो Diet करना छोड़ देते हो तो वापस से आपका वज़न भी बढ़ता है और वापस से overeating की समस्या भी चालू हो जाती है। तो इसीलिए कोई भी FAD Diet करने से अच्छा है कि ये जो सारी अच्छी आदतें होती है, जो हेल्दी आदतें होती है, वो आपको आपकी जीवन शैली यानी कि लाइफस्टाइल में ही बदलाव लाना है। तो इस प्रकार से जब भी आप कुछ नई-नई चीज़ें करते हो और धीरे-धीरे अच्छी आदतें लगा देते हो अपने शरीर को, तो फिर overeating की समस्या है या फिर बढ़ता वज़न है, इसमें से कोई भी समस्या आपको नहीं होगी। तो इसी तरीके से क्या सही है, क्या गलत है, क्या-क्या मुझे मेरे शरीर के अंदर डालना है, जो भी मैं शरीर में डाल रही हूँ वो हेल्दी है या फिर अनहेल्दी है, वो डिसाइड करना, वो तय करना पूरी तरीके से आपके हाथ में होता है। तो थोड़े से भी आप अगर एफर्ट्स डालते हो तो आपकी लाइफस्टाइल अच्छी बनाने में, लाइफस्टाइल को हेल्दी बनाने में बहुत ज़्यादा मदद होती है। तो इसी तरीके से Fiber और Protein के साथ-साथ Healthy Fats जो होते हैं वो भी आवश्यक है, जैसे कि ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स है। तो ये जो Healthy Fats होते हैं वो शरीर को बहुत ही अच्छी मात्रा में ऊर्जा देते हैं और क्योंकि ये Healthy Fats है तो ये हमारे शरीर के लिए काफ़ी सारे जो फंक्शंस होते हैं उन्हें भी मदद करते हैं, हमारी त्वचा के लिए अच्छे हैं, हमारे बालों के लिए अच्छे हैं। ऐसे मल्टीपल इसके बेनिफिट्स है यानी कि फ़ायदे हैं। तो इसीलिए ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स का समावेश भी अच्छी मात्रा में अगर आप आहार में करते हो तो भी overeating की समस्या से राहत मिलेगी। तो इसलिए मछली है या फिर अंडे है, सूखा मेवा है अलग-अलग प्रकार का, ऐसे पदार्थों का सहारा आप ले सकते हो। बीज के जो मिक्सचर आते हैं वो भी यहाँ पे बहुत अच्छा पर्याय हो जाता है। जब भी, भी आपको भूख लगती है, जब भी कुछ ज़्यादा खाने की इच्छा होती है, तो ऐसे समय पे सूखा मेवा या फिर बीज आप ले सकते हो।
और एक ज़रूरी चीज़ ये है कि शक्कर युक्त पेय यानी कि शक्कर युक्त जो लिक्विड्स, सोडा है या फिर कोल्ड ड्रिंक्स है, ऐसी सारी चीज़ों से भी आपको दूर रहना है, क्योंकि सबसे पहले तो इनमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में शक्कर होती है, तो आपका वज़न बढ़ाने के लिए भी ये कारण होते हैं और इनसे कुछ भी न्यूट्रिएंट्स हमारे शरीर को नहीं मिलते। तो जब भी आपको कुछ पीने का मन करे या फिर कोल्ड ड्रिंक पीने का मन करे तो ऐसी चीज़ों को आपने रिप्लेस करना है। ग्रीन टी है या फिर हर्बल टी है, ज़्यादा से ज़्यादा आप जो हमारी रेगुलर चाय या फिर कॉफ़ी होती है वो भी थोड़ी कम शक्कर के साथ ले सकते हो, लेकिन ये जो शक्कर युक्त पदार्थ होते हैं, जो कोल्ड ड्रिंक्स होते हैं, ऐसे पदार्थों से आपको दूर रहना है। और एक ज़रूरी बात यहाँ पे ये है कि आपको आपकी कोई भी आहार, कोई भी मील जो होती है वो स्किप नहीं करनी है। बहुत बार ये हो जाता है कि जो भी खाने का समय होता है वो उस समय पे हम खाना नहीं खाते हैं या फिर बहुत ही कम मात्रा में खाते हैं और फिर ब-, उसके बाद जाके बहुत ज़्यादा भूख लगने लगती है और फिर उसके कारण ये overeating की समस्या होती है। इसीलिए जो भी आपके मील्स होते हैं, सुबह का नाश्ता, दोपहर का खाना और रात का खाना, ये सही मात्रा में आपको लेना है। आप अगर कोई भी डाइट भी फॉलो कर रहे हो कि नहीं वेट लॉस का डाइट है या फिर कुछ भी एक डाइट है, वो भी जो भी उस डाइट में आपको दिया है वो आपको सही समय पे और सही मात्रा में लेना है ताकि overeating की समस्या नहीं होगी। और वही है कि आपको आपके खाने का आनंद लेना है, अच्छे से चबा के खाना है, समय लेके आपको आपका खाना खाना है और सारे स्वाद जो होते हैं उनका आनंद लेना, उन्हें एंजॉय करना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो ये था हमारा आज का video दोस्तों, जिसमें मैंने आपको बताया कि overeating को अवॉइड करने के लिए आप कौन से कौन से टिप्स इस्तेमाल कर सकते हो या फिर कौन से कौन से पदार्थ ऐसे हैं जिनका खाने में समावेश कर सकते हो। अगर आपको ये video पसंद आया है तो video को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ इस video को शेयर भी करें और आप कमेंट्स में मुझे ये भी बता सकते हो कि ऐसे कौन से कौन से और विषयों के ऊपर आप वीडियोस देखना चाहते हो। मैं अब आपसे मिलती हूँ अगले video में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।